Hello friends, B S C की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is ashish giri और आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे B S C second year Botany का सेकंड सेमेस्टर है, cytology, genetics, evolution and ecology. यानी कि इस सेकंड सेमेस्टर के अंदर आप स्टडी करते हैं cytology, genetics, evolution and ecology. दोस्तों, इस सेमेस्टर से ऑलरेडी हम कई सारे वीडियोस अपलोड कर चुके हैं। cytology से रिलेटेड जितने भी सेल ऑर्गन्स होते हैं, सेल डिवीजन होता है, सेल साइकिल, इन सभी को मैं कवर कर चुका हूँ। एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक है cytology से रिलेटेड साइटोप्लाज्मिक इनहेरिटेंस, इसको भी मैं बहुत जल्द कवर कर दूंगा। इसके बाद जेनेटिक्स के अंदर भी हम काफ़ी सारे टॉपिक्स कवर कर चुके हैं। अभी कई सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं या Instagram पर मैसेज करके बोलते हैं सर Ecology के टॉपिक्स भी कवर कीजिए। तो आज मैं अपलोड कर रहा हूँ Ecology का पार्ट वन। पार्ट वन के अंदर हम डिस्कस करेंगे Ecology से रिलेटेड जितने भी बेसिक टर्म्स होते हैं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। एग्जाम पेपर में शॉर्ट क्वेश्चंस में आपसे पूछा जाता है व्हाट इज Ecology, या फिर Ecology को डिफाइन कीजिए, Synecology क्या है, Autecology क्या होता है, Gene Ecology क्या होता है, इकोलॉजिकल निच क्या होता है। तो मतलब जितने भी शॉर्ट क्वेश्चंस होते हैं Ecology से रिलेटेड उसको हम कवर करेंगे। तो बेसिकली Ecology क्या है या Ecosystem क्या होता है, ये सारे टॉपिक्स और इनसे रिलेटेड जो साइंटिस्ट हैं जिन्होंने, जैसे for example ecosystem term use किसने किया था, एजी टेंसनेल ने। तो इस तरह से क्वेश्चंस एमसीक्यूज में भी पूछे जाते हैं, तो इसका भी आपको ध्यान रखना। तो सिंपली गाइस, यदि हम Ecology को डिफाइन करने की कोशिश करें कि Ecology क्या होता है, तो जितने भी लिविंग थिंग्स है, जैसे for example plant and animals, इनका इनके इन्वायरमेंट से जो रिलेशनशिप होता है, जो जो इंटरेक्शन होता है, इसी इंटरेक्शन की स्टडी को कहा जाता है Ecology. या इसको और अच्छे से डिफाइन करने की कोशिश करें तो जितने भी लिविंग या बायोटिक कंपोनेंट है या बायोटिक फैक्टर है, उनका एबायोटिक फैक्टर यानी नॉन लिविंग्स के बीच जो इनका इंटरेक्शन होता है, जो रिलेशनशिप होता है, इसी को कहा जाता है Ecology. यानी इसी के बीच जो स्टडी है इसी को कहा जाता है Ecology. अगर एक एग्जांपल के साथ मैं आपको समझाऊं तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल ये जो सॉइल है, वाटर है या सनलाइट है, ये सब एबायोटिक फैक्टर है, लेकिन इनका हमारे जीवन में काफ़ी ज़्यादा महत्व है। हम काफ़ी इनसे इनसे हम काफ़ी ज़्यादा जुड़े हुए हैं। यदि सनलाइट पृथ्वी पर ना आए तो फोटोसिंथेसिस नहीं होगा, प्लांट जो है फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा, जिससे कि फूड का फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा और हम सब भूखे मर जाएंगे। तो यानी इस प्लांट, ये जो एबायोटिक फैक्टर जो सनलाइट है, वो उसकी वजह से प्लांट के अंदर फोटोसिंथेसिस हो रहा है, जिससे कि वो फूड का फॉर्मेशन कर रहे हैं और हम कंज्यूमर की तरह उन प्लांट पर डिपेंडेंट हैं। ठीक है, तो यानी कि हमारा सॉइल से या इन्वायरमेंट से एक बहुत बड़ा इंटरेक्शन है, एक रिलेशनशिप है और इसी की स्टडी को कहा जाता है Ecology. इसी को हम अच्छे से डिफाइन करेंगे। यदि आपने हमारा Telegram channel bio book tag है, अगर आपने उसे ज्वाइन नहीं किया है, Telegram group bio book tag के नाम से बना हुआ है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। वहां पर आपको नोट्स या कोई इन्फॉर्मेशन B S C से रिलेटेड होता है तो मैं वहीं पर आपको प्रोवाइड करता हूँ। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, सबसे पहले कवर करते हैं Ecology के बेसिक पॉइंट्स को। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए ये जो Ecology होता है ये टर्म यूज़ किसने किया था। तो 1866 में Ecology वर्ड या टर्म्स का यूज़ किया था अर्नस्ट हेकल ने, और अर्नस्ट हेकल ने ही इसको 1869 में डिफाइन किया था। उनके according the total relation of animal to both it organic and inorganic environment. ये जो एनिमल्स हैं, एनिमल्स के ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक इन्वायरमेंट का जो रिलेशन होता है, जो इनके बीच इंटरेक्शन होता है, इसी की स्टडी को कहा जाता है Ecology. आपको याद रखना होगा एमसीक्यूज के लिए father of Indian ecology, India के जो फादर ऑफ इंडियन Ecology है वो कौन है, तो आप यहाँ पर नोट करेंगे रामदेव मिश्रा। शॉर्ट क्वेश्चन में एमसीक्यूज में कई बार पूछा जाता है। और रामदेव मिश्रा ने भी Ecology को अपने अकॉर्डिंग डिफाइन किया। Ecology is the study of interaction of form, function and factors. इनका मानना जैसे कि हमें पता है बायोटिक और एबायोटिक कंपोनेंट होते हैं। बायोटिक कंपोनेंट यानी लिविंग, जिसमें जितने भी लिविंग थिंग्स होती हैं, एनिमल्स, प्लांट, बैक्टीरिया, ये सब लिविंग होते हैं, सब बायोटिक कंपोनेंट के अंदर आते हैं। वहीं पर हम एबायोटिक कंपोनेंट की बात करें तो इनमें जो है जैसे सनलाइट, सॉइल यानी एडाफिक फैक्टर या टेम्परेचर या फिर सनलाइट, मतलब ये सारे जो एबायोटिक फैक्टर्स हैं इनका आपस में एक इंटरेक्शन है, एक कनेक्शन है, एक रिलेशनशिप है। तो इन्हीं रिलेशनशिप को, इन्हीं इंटरेक्शन को हम कहाँ पर स्टडी करते हैं, Ecology के अंदर। तो दोस्तों यहाँ पर एक और साइंटिस्ट है जिनका नाम है यूजीन ऑडम। इन्होंने 1963 में इन्होंने भी Ecology को सिंपली डिफाइन किया कि ecology is the study of structure and function of nature. तो इस तरह से Ecology की कई सारी डेफिनेशंस हैं जिसके बेस पर हम सिंपली समझ सकते हैं कि Ecology जो होती है वो प्लांट और एनिमल्स का, का जो इन्वायरमेंट होता है, प्लांट्स और एनिमल्स के चारों तरफ जो इन्वायरमेंट होता है, इन्हीं इन्वायरमेंट और प्लांट के बीच जो इंटरेक्शन है, यानी कि हम अपने इन्वायरमेंट से किस प्रकार से जुड़े हैं, हमारे लिए वो इन्वायरमेंट कितना ज़रूरी है और इन्वायरमेंट के लिए हम कितने ज़रूरी हैं, मतलब ये सारे जो फैक्टर हैं इसी को हम कहाँ पर स्टडी करते हैं, Ecology के अंदर। तो नोट करेंगे डेफिनेशन, मोस्ट इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है ये। अगर शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछा जाए कि define ecology, Ecology को डिफाइन कीजिए, तो लिखेंगे वहां पर ecology is the study of how organism interact with one another. ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये जो इंटरेक्शन है वो लिविंग और नॉन लिविंग के बीच ही है, ये लिविंग और लिविंग के बीच भी ये इंटरेक्शन होता है। यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल ये जो ग्रीन प्लांट है ये भी लिविंग है, एनिमल्स है ये भी लिविंग है, और एनिमल्स जो होते हैं और, और ग्रीन प्लांट, इनका भी आपस में एक रिलेशनशिप है, इनका भी एक इंटरेक्शन है। ये जो जितने भी कार्निवोरस होते हैं, जितने भी हर्बीवोरस एनिमल्स होते हैं, हर्बीवोरस जो है हर्ब श्रब्स को खाते हैं, यानी ट्रीज को खाते हैं, ठीक है। और फिर जितने भी कंज्यूमर्स होते हैं, प्राइमरी कंज्यूमर्स, सेकेंडरी कंज्यूमर्स या टॉप कंज्यूमर्स, ये एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। यानी कि सनलाइट से एनर्जी का फ्लो हो रहा है और वो धीरे धीरे एनर्जी का फ्लो इसी तरह से प्रोड्यूसर से लेकर के कंज्यूमर से लेकर फिर डिकम्पोजिटर तक इसी तरह से एनर्जी का फ्लो चलता रहता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप नोट करेंगे, ecology is the study of how organism interact with one another with their physical environment. यानी कि अपने फिजिकल इन्वायरमेंट से तो कनेक्ट है ही, उनसे तो इंटरेक्ट करते ही करते हैं, लेकिन आपस में भी इनका इंटरेक्शन है। The disturb, the distribution and abundance of organism on earth is shaped by the biotic. Biotic के अंदर नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म आते हैं, यानी लिविंग ऑर्गेनिज्म से रिलेटेड सब के सब बायोटिक के अंदर आएंगे और एबायोटिक के अंदर नॉन लिविंग और फिजिकल फैक्टर्स आते हैं, करेक्ट। इसको हम और भी डिटेल में स्टडी करेंगे आगे चलकर, जितने भी लेक्चर्स Ecology के आएंगे उसको धीरे धीरे हम डिटेल में पढ़ेंगे। यहाँ पर एक, एक छोटा सा एक चार्ट के रूप में हम इसको समराइज कर रहे हैं, ठीक है। देखिए लिविंग एंड नॉन लिविंग के बीच तो इंटरेक्शन होता ही है, साथ में लिविंग और लिविंग के बीच भी इंटरेक्शन होता है, यानी कि Ecology के अंदर हम लिविंग लिविंग के बीच में भी इंटरेक्शन को स्टडी करते हैं। अर्नस्ट हेकल के बारे में हमने डिस्कस किया, Eugene Odum, A Mishra, R, R Mishra यानी रामदेव मिश्रा के बारे में इनका भी हमने देख लिया है। अब हम देखते हैं ये जो plant Ecology है, plant Ecology क्या होता है। यानी कि अभी Ecology तो ठीक है, लेकिन अब plant Ecology को अगर आपको डिफाइन करने के लिए बोले तो उसमें हम किस तरह की स्टडी करते हैं। तो ये जो प्लांट्स और उनकी जो प्लांट कम्युनिटीज़ हैं, क्योंकि प्लांट का एक पूरा ग्रुप है, उसमें हम देखते हैं कि उनके इन्वायरमेंटल कितने ऐसे फैक्टर्स हैं या डिफरेंट डिफरेंट इन्वायरमेंटल फैक्टर हैं, वो किस तरह से उस, उस ग्रुप को अफेक्ट कर रहे हैं। तो इस तरह के उनके रिलेशनशिप और अफेक्शन को हम स्टडी करते हैं plant Ecology के अंदर, करेक्ट। क्योंकि ये जो प्लांट और एनिमल्स होते हैं, ये इन्हें कई सारे ऐसे इन्वायरमेंटल फैक्टर होते हैं जो कि इन्हें अफेक्ट करते हैं, ठीक है। पौधे और जंतुओं के आसपास पूरा वातावरण जो इनका इन्वायरमेंट है वो इन्हें अफेक्ट करता है। और इनकी जो पूरी लाइफ होती है, एनिमल्स और प्लांट की जो पूरी लाइफ होती है, ये अडेप्टेशन में ही, अडेप्टेशन के ऊपर ही डिपेंड करती है। जैसे फॉर एग्जांपल यदि आप पोलर रीजन में चले जाओ तो पोलर बियर आपको दिखाई देगा, यानी इतना खतरनाक टेम्परेचर में भी वो सर्वाइव कर रहा है, ठीक है। हाई टेम्परेचर पे भी कई सारे एनिमल्स सर्वाइव करते हैं, कई सारे एनिमल्स जो होते हैं वो लो टेम्परेचर में भी सर्वाइव करते हैं, यानी कि अपने आप अपनी बॉडी को अडेप्ट करते हैं। ऐसे जो प्लांट्स होते हैं, जैसे जीरोफिटिक में आप जाएंगे तो वहाँ के जो प्लांट्स होंगे वहाँ के की पत्तियाँ कुछ इस तरह से होंगी जिससे कि कुछ इस तरह से मॉडिफाई हो जाती हैं जिससे कि ट्रांसपिरेशन कम हो। तो यानी अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ये जो, ये जो ऑर्गेनिज्म होते हैं, चाहे वो प्लांट हो या एनिमल्स हो, ये अपने इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अनुकूलन प्राप्त करते हैं, एडेप्टेशन में आते हैं, करेक्ट। तो ये Ecology का एक बेसिक्स है, अभी आप इसको फटाफट नोट कीजिए।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए branches of ecology according to Kirchner and Schroeter. ये दो ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने Ecology को दो मेन ब्रांच में डिवाइड किया। Number first is that autecology, number second is that synecology. अब ये जो Autecology है ये क्या होता है, Synecology क्या होता है, ये दो नंबर में शॉर्ट क्वेश्चन में एग्जाम पेपर में कई बार रिपीट हुआ है क्वेश्चन, और इसको मैं इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस की लिस्ट में भी मैंने अपलोड किया था, तो आपको इसकी डेफिनेशन को नोट करना होगा। तो Autecology क्या है? Autecology is concern with the study of individual animal और प्लांट स्पीसीज और its population throughout its life history in relation to the habitat in which it grow. और इन अदर वर्ड्स यहाँ पर आपको सिंपली ये समझना होगा, ये जो Autecology होता है इसमें हम स्टडी करते हैं किसी भी इंडिविजुअल एनिमल और उसके पॉपुलेशन का जो इन्वायरमेंट से जो इंटरेक्शन है, जो रिलेशनशिप है, और ये जहाँ पर ग्रो कर रहा है उससे इसके उससे क्या रिलेशनशिप है इस स्पीसीज का, हम इसके बारे में स्टडी करते हैं। तो simply autecology is concern with the study of individual animal. अब वो चाहे जो इंडिविजुअल स्पीसीज है वो एनिमल्स की हो या प्लांट्स की हो, हम किसी भी इंडिविजुअल स्पीसीज और उसके पॉपुलेशन का उसके इन्वायरमेंट से क्या रिलेशनशिप है, क्या इंटरेक्शन है, और जहां पर वो ग्रो करती है, मतलब इस सबको स्टडी करते हैं। या फिर इसे हम इस तरह से भी एक्सप्लेन करते हैं, in the other word it is the study of inter relationship between the individual species और its population and its environment. तो इस तरह से भी आप इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं। Autecology को हम स्पीसीज Ecology भी बोलते हैं। तो एक चीज Autecology में आपको मेन जो पॉइंट है वो ध्यान रखना होगा, इसमें हम किसी भी इंडिविजुअल स्पीसीज, चाहे वो प्लांट की स्पीसीज हो चाहे वो एनिमल की स्पीसीज हो, और उसके हम पॉपुलेशन का जो इंटरेक्शन है, जो रिलेशनशिप है, वो हम इन्वायरमेंट से देखते हैं। ठीक है। Number second is that synecology, इसे हम कम्युनिटी Ecology भी बोलते हैं। सिन कम्युनिटी Ecology और synecology is the study of interaction between species in communities on many spatial और टेम्पोरल स्केल्स। इसमें हम डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप, जैसे फॉर एग्जांपल काउ का एक अलग ग्रुप हो जाएगा, ह्यूमंस का एक अलग ग्रुप हो जाएगा, बर्ड्स का एक अलग ग्रुप हो जाएगा, मतलब अलग अलग ग्रुप को हम स्टडी करते हैं। ठीक है। तो कम्युनिटी Ecology और synecology is the study of the interaction between species in communities on many spatial and temporal scales. अब इसमें हम उस स्पीसीज जो डिफरेंट डिफरेंट जो कम्युनिटी है उनका हम क्या स्टडी करते हैं, उनके डिस्ट्रीब्यूशन, उनके structure, abundance, demography and interaction between coexisting population. तो सिंपली ये है Autecology और Synecology की डेफिनेशन। अब ये जो Synecology है इसको हम फर्दर थ्री पार्ट्स में, थ्री ब्रांचेस में डिवाइड कर सकते हैं। Number first, population ecology. कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे ये भी पूछा जाता है what is population ecology. Population ecology के अंदर बेसिकली हम किस चीज़ को स्टडी करते हैं, तो यहाँ पर सिंपली हम स्टडी करते हैं group of similar type of individual relation to environment. इसमें हम बेसिकली जैसे फॉर एग्जांपल कोई एक वन स्पीसीज है, ठीक है, उसके उसी स्पीसीज के जो दो प्योर जीव को आप ले लीजिए, प्योर एकदम शुद्ध जीव जिसे हम प्योर स्टैंड्स बोलते हैं, उस उसी की यूनिट को, ठीक है, हम क्या मानते हैं, जो प्योर शुद्ध जो है, शुद्ध जीव है, उन्हीं को हम यूनिट मान लेते हैं और देखते हैं उसी के ग्रोथ कैसे हो रहा है या फिर उसके स्ट्रक्चर कैसा है, रेगुलेशन कैसा है, उसका एनवायरनमेंट से क्या इंटरेक्शन है। मतलब एक सिंगल इंडिविजुअल स्पीसीज की आप स्टडी कर रहे हैं, उसके एनवायरनमेंट से उसका रिलेशनशिप देख रहे हैं, तो हम वही कहेंगे इसे Population Ecology. ठीक है, कम्युनिटी Ecology क्या है? कम्युनिटी Ecology जैसे किसी एक पर्टिकुलर एरिया में डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज हैं, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट स्पीसीज के जो ऑर्गेनिज्म हैं, जीव हैं, अब उनके डिफरेंट ग्रुप को अगर आप स्टडी कर रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे कम्युनिटी Ecology. आप देख रहे हैं कि डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप का आपस में क्या इंटरेक्शन है, आपस में क्या रिलेशनशिप है और इन्वायरमेंट से क्या रिलेशनशिप है, तो उसको हम बोलेंगे कम्युनिटी Ecology. यानी कि ये सब हम कम्युनिटी Ecology के अंदर स्टडी करते हैं। बायोम Ecology के अंदर हम क्या करते हैं, जब आप group of more than one communities, जब आप एक से ज़्यादा कम्युनिटी को स्टडी करते हैं किसी पर्टिकुलर रीजन में, आप देखते हैं कि उसका एनवायरनमेंट से क्या रिलेशन है, क्या इंटरेक्शन है, तो उसको हम बोलते हैं बायोम Ecology. तो बहुत ही सिंपल टर्म्स है, बस आपको ध्यान से समझना होता है कि आखिर किसका किससे इंटरेक्शन है और किस तरह से इसको हम डिवाइड कर सकते हैं। तो इसको फटाफट आप नोट कीजिए। सो फ्रेंड्स, Ecology की और भी कई सारी ब्रांचेस है जिसे आप नोट कर सकते हैं। Number first, habitat ecology, study of habitat and their effect of living organism on earth. जैसे फॉर एग्जांपल कोई प्लांट या एनिमल है, वो जिस भी हैबिटेट में रह रहा है उस हैबिटेट का उस प्लांट या एनिमल से जो रिलेशनशिप है, जो इंटरेक्शन है, उसी की स्टडी को कहा जाता है Habitat ecology. यानी Habitat ecology के अंदर हम किसी भी ऑर्गेनिज्म, चाहे वो प्लांट हो एनिमल हो, उसके हैबिटेट के बीच जो रिलेशनशिप है, जिस हैबिटेट में वो एनिमल या इंडिविजुअल रह रहा है, उसी की स्टडी को कहा जाता है habitat ecology. Number second, paleo paleology, paleo ecology. Paleo ecology के अंदर हम स्टडी करते हैं जो जूलॉजिकल पास्ट में जितने भी जो प्लांट्स हैं उनका उनके इन्वायरमेंट से जो रिलेशनशिप था उसके बारे में हम स्टडी करते हैं। Correct, the study of organism, चाहे वो ऑर्गेनिज्म का मतलब इसमें प्लांट भी आ सकते हैं, एनिमल भी आ सकते हैं, कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म आ सकता है। So in their environment in zoological past, zoological past में जैसे कोई प्लांट है, जैसे फॉर एग्जांपल हम राइनिया प्लांट हम ऑलरेडी B.Sc फर्स्ट ईयर के अंदर पढ़ चुके हैं, तो राइनिया में जिस समय राइनिया टेरिडोफाइट प्रेजेंट था तो उसका आसपास का जो इन्वायरमेंट था उस, उसका उससे क्या रिलेशनशिप था, तो मतलब इस तरह की स्टडी को हम कहाँ पर करते हैं, Paleoecology के अंदर। Number third, gene ecology, genetic makeup of species और पॉपुलेशन। जैसे कोई स्पीसीज है या उसकी पॉपुलेशन है, उसका जो जेनेटिक मेकअप से उसका इन्वायरमेंट से क्या रिलेशनशिप है। एक बार फिर से मैं इसको रिपीट करता हूं, जैसे कोई स्पीसीज है, ठीक है, और उसी स्पीसीज का कोई पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन या स्पीसीज का जो जेनेटिक मेकअप है उसका, उस जेनेटिक मेकअप का इन्वायरमेंट से, उसके इन्वायरमेंट से क्या रिलेशनशिप है, इसको हम स्टडी करते हैं Gene Ecology के अंदर। अब उसमें जीन का कंपोजिशन, जीन की वेरिएबिलिटी, ये सब उसमें देखा जाता है।
Human ecology, study of relationship between human and their environment. Humans का यानी हमारा इन्वायरमेंट से क्या संबंध है, जो रिलेशनशिप होता है उसी को कहा जाता है, उसी को स्टडी किया जाता है Human Ecology के अंदर। Space Ecology, अब जैसे फॉर एग्जांपल स्पेस में जो एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं उनका उनके इन्वायरमेंट से जो रिलेशनशिप होता है, वहाँ का जो एनवायरनमेंट है वो बिल्कुल डिफरेंट है, तो वहाँ के एनवायरनमेंट में उसकी जो सपोर्टिंग लाइफ होती है, नोट करेंगे supporting life of man during the long space flight और during the extending exploration of extra terrestrial environment, यानी स्पेस के इन्वायरमेंट्स में जो हम स्टडी करते हैं ह्यूमंस का, जो भी एस्ट्रोनॉट्स वहाँ पर जाते हैं, तो इसको हम कहाँ पर स्टडी करते हैं, Space Ecology के अंदर, correct. Geographic ecology, it deals with the distribution of plant geographic distribution. ये जो प्लांट का जो डिस्ट्रीब्यूशन है जियोग्राफिक में, यानी पूरे पृथ्वी पर जो प्लांट का डिस्ट्रीब्यूशन है वो हम कहाँ पर स्टडी करते हैं, जियोग्राफिक Ecology में, ठीक है। प्लांट का जो पूरा डिस्ट्रीब्यूशन है यानी वितरण कहाँ कहाँ पर वो प्रेजेंट है। Radiation Ecology के अंदर स्टडी ऑफ ग्रोस यानी कुल radiation and radioactive substance over the environment and living productivity. ये जो रेडिएशन है इसका किसी भी ऑर्गेनिज्म पर या किसी चीज़ की प्रोडक्टिविटी पर क्या क्या इफेक्ट होता है रेडिएशन का, ये सब हम पढ़ते हैं Radiation Ecology में, ठीक है। उसके बाद आता है Ecological energetics. इसके अंदर हम क्या पढ़ते हैं, इसके अंदर हम किसी भी Ecosystem के अंदर एनर्जी का कंजर्वेशन और एनर्जी का फ्लो देखते हैं कि एनर्जी कहाँ से कहाँ फ्लो कर रही है। जैसे आपने पढ़ा होगा, आप ये ट्वेल्थ क्लास के अंदर ही पढ़ा होगा आपने कि जैसे सनलाइट से एनर्जी फ्लो कर रही है, प्रोड्यूसर के अंदर जा रही है, फिर वो प्रोड्यूसर से प्राइमरी कंज्यूमर, फिर सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर टर्सरी कंज्यूमर, फिर टॉप कंज्यूमर, फिर डीकम्पोजिसर्स, इस तरह से मतलब एक एनर्जी का फ्लो हो रहा है, करेक्ट। कंजर्वेशन एनर्जी यानी एनर्जी के कंजर्वेशन में हम क्या देखते हैं, इसमें जैसे फॉर एग्जांपल वाटर है, सॉइल है या फॉरेस्ट है, इनके कंजर्वेशन और इनके मैनेजमेंट का, ये जो नेचुरल रिसोर्सेज होती है जैसे कि पानी, ठीक है, पानी है यानी कि वाटर या फॉरेस्ट है या फिर सॉइल है, इनके रिसोर्सेज और इनके मैनेजमेंट को कहाँ पर स्टडी करते हैं, Conservation Ecology. ये सब ह्यूमन वेलफेयर के अंदर इसी तरह का एक अप्लाइड Ecology है, मतलब डिफरेंट डिफरेंट ब्रांच है Ecology की जो कि आपको पता होने चाहिए। तो ये एकदम एक स्टार्टिंग था Ecology का, ये वीडियो मैंने एक स्टार्ट किया है Ecology इसके बेस पर, हालांकि ये आपको ऑलरेडी पता होगा, बट इसके माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से मैंने Ecology को स्टार्ट कर दिया है। अब हम Ecology के ऊपर काफ़ी सारी वीडियोस लगातार बनाएंगे। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टाटा।